Hello and good evening to all of you. तो आज का जो आप ये सेशन देख रहे हो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है, वो इसलिए क्योंकि एससीओ का समिट हुआ है अभी, आपको पता होगा, ठीक है ना। एससीओ की जो बैठक अभी हाल ही में हुई है, यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक, इसमें भारत से एस जयशंकर पहुंचे थे। एस जयशंकर भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है, यानी कि भारत के फॉरेन मिनिस्टर है। और क्योंकि वो पाकिस्तान गए थे, 2024 का जो समिट हो रहा है, जो हुआ है समिट, वो पाकिस्तान में हुआ है, पाकिस्तान के इस्लामाबाद में। पहले तो ये कहा जा रहा था कि मोदी जी अटेंड करने के लिए जाएंगे, लेकिन मोदी जी ने इस बारे में कुछ बात नहीं करी और लास्ट में ये हमको पता चला कि भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर यानी एस जयशंकर जी वहां पर विजिट करने वाले हैं। जब इस बात की घोषणा हो गई थी उसी टाइम पे न्यूज में हमने देख लिया था और मैंने आपको बता भी दिया था कि एस जयशंकर भारत से वहां जा रहे हैं। इससे पहले सालों पहले की मैं बात कर रही हूँ, सुषमा स्वराज जी गई थी वहां पर जब वो भारत की विदेश मंत्री थी, वो गई हुई थी, ठीक है। उनके बाद कोई इतना बड़ा नेता वहां गया ही नहीं है पाकिस्तान में कोई भी समिट अटेंड करने के लिए। यानी कि सालों बाद यहां पर हमको देखने को मिल रहा है कि इतने बड़े मंत्री के द्वारा पाकिस्तान में, वो भी एससीओ की मीटिंग को अटेंड किया गया है। उन्होंने क्या क्या बोला है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की हिस्ट्री क्या है, साथ में इसमें कौन कौन से देश शामिल है, बहुत ही शॉर्ट में हम लोग इसको समझेंगे। तो देखिए, एससीओ में दस देश शामिल है, ठीक है ना, जिस दस देश में पूरे दुनिया की लगभग तिरालीस प्रतिशत आबादी रहती है, यानी कि जो दस देश, पहले एससीओ में दस देश नहीं थे, पहले पांच सदस्यों वाला संगठन था, फिर छह सदस्यों वाला हुआ, उसके बाद आठ सदस्यों वाला हुआ और अब ये दस सदस्यों वाला संगठन बन चुका है। तिरालीस परसेंट आबादी इन दस देशों में रहती है, ये आपको ध्यान रखना है कौन कौन से देश है। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि भारत इसका मेंबर है कि नहीं, बिल्कुल भारत इसका मेंबर है, भारत इसका मेंबर है, चाइना है, रशिया है, ईरान है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, ताजिकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, पाकिस्तान है और बेलारूस है, ठीक है। हाल ही में कुछ देशों ने ज्वाइन किया है। भारत और पाकिस्तान ने दो हज़ार सत्रह में एक साथ ज्वाइन किया था। अब शॉर्ट में इसकी हिस्ट्री देख लेते हैं। स्थापना एससीओ की जो हुई थी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो स्थापना हुई थी, वो पंद्रह जून दो हज़ार एक को हुई थी, चाइना में हुई थी। शंघाई नाम का एरिया आपको पता होगा चाइना में है, ठीक है। इसमें उस समय सिर्फ पांच देश शामिल थे, यानी कि ये एस फाइव ग्रुप कहलाता था, शंघाई फाइव ग्रुप, ठीक है। इसमें सिर्फ पांच देश शामिल थे और स्थापना चीन में हुई थी, इसलिए इसका नाम पड़ा था शंघाई फाइव। चाइना था, कजाकिस्तान था, किर्गिस्तान था, रशिया था और ताजिकिस्तान था, और कोई भी देश इसका मेंबर नहीं था, भारत तो बिल्कुल ही नहीं था, ठीक है। अब इसकी स्थापना हो गई। स्थापना होने के कुछ समय के बाद में शंघाई फाइव में उज्बेकिस्तान जुड़ गया और जब फाइव में उज्बेकिस्तान जुड़ा तो वो हो गया plus one equal to six, छह देश हो गए, छह देश यहां पर मिले आपस में, ठीक है ना। तो ये शंघाई सिक्स हो गया।
फिर आया 2017। 2017 में भारत ने, भारत को बार बार इंसिस्ट किया जा रहा था कि प्लीज इंडिया भी ये ज्वाइन कर ले तो बहुत अच्छा रहेगा, संगठन जो है वो बहुत ज्यादा पावरफुल बन जाएगा। इंडिया ने 2017 में बोला कि चलो ठीक है हम ज्वाइन कर लेंगे। पाकिस्तान को भी बोला गया था ज्वाइन करने के लिए। तो 2017 में भारत और पाकिस्तान दोनों ने मिलकर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया है। एग्जाम में ये पॉइंट पूछा जा सकता है, आपको ये पॉइंट याद रखना है क्योंकि इस बार बैठक पाकिस्तान में हुई है, हुई है, भारत इसको अटेंड नहीं करने वाला था। बाद में भारत ने इसको अटेंड करने पर सहमति जताई और एस जयशंकर जी भारत से पाकिस्तान जाकर इसको अटेंड किए हैं। तो आपको याद रखना है कि भारत और पाकिस्तान ने इसको साथ में ज्वाइन किया था 2017 में। समझ में आया? पहले पांच लोग, पांच देशों का ग्रुप था, फिर एक देश उज्बेकिस्तान शामिल हुआ तो छह देशों का ग्रुप बना, फिर दो देश और शामिल हुए तो आठ देशों का ग्रुप बना, उसके बाद दो देश और शामिल हो गए, ईरान और ईरान के साथ में बेलारूस, ठीक है, ईरान के साथ में बेलारूस, तो दस देश हो गए। अभी फिलहाल आप देखोगे तो यहां पर दस देश शामिल है, ये आपको याद रखना है। अब बात आती है <coughs> सॉरी बात आती है कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मीटिंग में जाकर ये क्या बोलकर आए हैं हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं वो, क्योंकि इनका भाषण बहुत इंटरेस्टिंग होता है। पाकिस्तान से जब भारत में आ, क्या कहते हैं कोई भी बड़ा नेता आता है उस समय पर ये पूरी तरीके से उनको धो देते हैं। टेररिज्म को लेकर ये ऐसे ऐसे पॉइंट्स फेंक फेंक के मारते हैं कि पाकिस्तान के जो नेता है वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, उनको समझ नहीं आता कि अब बोले तो बोले क्या, ठीक है। और ऐसा ही कुछ इस बार भी हुआ है, है ना। लाइव चल रहा था, लाइव को ही बंद करवा दिया गया, लाइव टेलीकास्ट इनके भाषण का करवाया ही नहीं गया इस चक्कर में कि पता नहीं कैसे धोएंगे पाकिस्तान को। बहुत कुछ बोल के आए हैं, उनमें से मेन पॉइंट जो है वो मैं आपको बता देती हूँ। एससीओ की तीन चुनौतियां हैं, इन्होंने बोला है तीन चुनौतियां हैं, आतंकवाद, उग्रवाद और अलगाववाद। विकास के लिए इनसे लड़ना बहुत जरूरी है। और सही बात है, किसी भी संगठन में, इस संगठन में पाकिस्तान है, पाकिस्तान के साथ साथ और भी देश है। इन्होंने बोला है कि एससीओ की सबसे बड़ी, अब ऐसा कैसे हो सकता है कि वो पाकिस्तान जाए और आतंकवाद के बारे में ना बोले, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। उन्होंने बोला उन्होंने बोला आतंकवाद, उग्रवाद और अलगाववाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, विकास के बीच में बाधा बनती है यही, और ये जो है ये चुनौती हमको इससे लड़ना ही पड़ेगा, ठीक है। दूसरा है बॉर्डर का सम्मान, हमने जो बॉर्डर तय किया है उस बॉर्डर का सम्मान करना है, बॉर्डर का उल्लंघन नहीं करना है। देखा था ना कारगिल युद्ध हुआ था जब बिना मतलब का जो है यहाँ पर पाकिस्तान से चले आए थे हमारे एरिया को कब्जा करने के लिए, बॉर्डर लाइन को मान ही नहीं रहे थे। तो इनका यही कहना है कि बॉर्डर का सम्मान करो, आतंकवाद के साथ साथ व्यापार नहीं हो सकता है, देशों को एक दूसरे के बॉर्डर का सम्मान करना चाहिए। आतंकवादी लोग भी बिना बॉर्डर को माने चले आते हैं, उन लोग तो बॉर्डर मानते ही नहीं है। पाकिस्तान से सबसे ज्यादा आतंकवादी भारत में एंटर करते हैं, ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख साइड से। तो इनका वही कहना है कि भैया पाकिस्तान को और दूसरे एससीओ देशों को अगर साथ में मिलकर व्यापार करना है तो पहले इन चीजों से लड़ना होगा। पहले तो ये तीन चुनौतियां, उसके बाद बॉर्डर का सम्मान करना है कि भैया जो बॉर्डर निर्धारित है वो बॉर्डर दोनों को मानना है, ऐसा नहीं है कि कोई भी उल्लंघन करेगा। ये बोला इन्होंने। साथ में ये भी बोला कि यूएनएससी में सुधार होनी चाहिए। यूएनएससी यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसमें भारत जो है वो परमानेंट सदस्य नहीं है, परमानेंट सदस्यता भारत पाना चाहता है, इसमें चाइना परमानेंट सदस्य है, इसीलिए यहाँ पर बात हुई है, ठीक है। यूएनएससी में सुधार तभी होगा जब विकासशील देशों को हिस्सेदारी मिलेगी। एससीओ देशों को इसके लिए पहल करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। स्वास्थ्य और पर्यावरण का पहल, इसके बारे में भी इन्होंने बात करी है। भारत ने स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए बहुत सारी पहलें की है, भारत की बात इन्होंने सामने रखी है यहाँ पर। एससीओ देश भी इससे अपना सकते हैं, इनका कहना है कि जैसे भारत ने पर्यावरण के लिए, स्वास्थ्य के लिए काम किया है, तो उसी तरीके से एससीओ के जो कंट्रीज है वो भी इसको अपना सकते हैं। जंग से विकास पर असर पड़ रहा है, दुनिया कोरोना जैसी महामारी और जंग से जूझ रहे हैं अभी तक। क्लाइमेट चेंज जो है एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है। क्लाइमेट चेंज से लेकर सप्लाई चेन तक बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, इसका विकास पर असर पड़ रहा है। मतलब इनडायरेक्टली इन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें बोल दी है जो इनको कहना था और जो सच भी है कि विकास के क्षेत्र में हमको अगर काम करना है तो हमको हर इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। ये थी इनके ये थे इनके मेन पॉइंट्स। वहां पर जाकर ये वहां के प्राइम मिनिस्टर से भी मिले हैं, साथ में वहां पर इन्होंने पौधारोपण भी किया है, अगर आप देखेंगे तो, ठीक है। पाकिस्तान में जाकर ये एस जयशंकर जी हैं, ये पौधारोपण <coughs> कर रहे हैं और ये वहां पर शाहबाज शरीफ से मिलकर भी आए हैं। बाकी बहुत कुछ हुआ है, लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो कुछ जरूरी है वो हमने डिस्कस कर लिया है। आपको मेन याद रखना है, 2024 में एससीओ का सम्मेलन पाकिस्तान में हुआ है, ठीक है। अच्छा, साथ ही लेक्चर खत्म करते करते मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप बिहार पुलिस एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बिहार दरोगा 2.0 बैच जो है वो आया हुआ है। ये आप बहुत ही आसानी से इसको आप परचेज कर सकते हैं। इंग्लिश बैच बैच है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही इसको पढ़ाया जा रहा है। मात्र सात सौ निन्यानवे रुपए में ये बैच आप परचेज कर सकते हैं। इसमें साढ़े तीन सौ प्लस घंटे की इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होंगी, रिकॉर्डेड फॉर्म में वो आपको बाद में मिल जाएंगी। इसमें ई मैगजीन आपको दिया जा रहा है बिल्कुल फ्री, वो भी मंथली। दस मॉक टेस्ट सॉल्यूशन के साथ आपको मिलने वाले हैं। समाधान के साथ दैनिक विषयवार डीपीपी क्विज, यानी जो भी टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाएंगे उससे रिलेटेड क्विज भी आपको मिल रहे हैं। क्लास नोट्स के पीडीएफ आपको मिल रहा है, आपको सब कुछ दिया जा रहा है। तो आप इस बैच को परचेस आराम से कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.